जैहें दालफियो पिछले क्लास में मैंने आप सभी को समास के बारे में पढ़ाया था समास को पढ़ाते समय मैंने आपको समास के भेद भी बताया था जिसमें पिछले क्लास में हमने अब्याई भाव समास, ततपुरुष समास और कर्मधारे समास इन तीनों के बारे में पढ़ लिया था आज हम आपको बता रहे हैं दुईगू समास दुईगू समास जो कि तत्पुरु समास का ही एक भाग है भेद है तो दुईगू समास को हम किस तरह से जानेंगे दुईगू समास उस समास को कहते हैं जिस समास का पहला पद संख्या वाचक और दूसरा पद जिसे हम उत्तर पद कहते हैं समुह वाचक हो उस समास को हम दुईगू समास कहते हैं इसमें पहले पद की प्रधानता बताई जाती है वो संख्या वाचक होता है और दूसरे पद का समूह वाचक होता है जैसे चोराहा, शब्तरिशी, दो पहर तो इसका विग्रह हम इस तरह से करेंगे चोराहा, चो मतलब संख्या हो गया चार और रहा मतलब रा, चार राहों का समू उसी प्रकार सब्त रिशी, तो सब्त मतलब साथ, और रिशी मतलब रिशी, तो साथ रिशीयों का समू ठीक है? पहला पद संख्या वाचक है, दूसरा पद समू वाचक है और विग्रह करते समय हम लिखेंगे साथ रिशियों का समू उसी प्रकार दो पहर तो दो मतलब दो और पहर मतलब समय दो पहरो का समाहार इस तरह से हम द्विगु समास को समझ सकते हैं द्विगु समास में पहला पद संख्या वाचक, दूसरा पद समू हुआचक होता है अब हम बात करते हैं बहु ब्रही समास की बहु ब्रही समास से पहले मैंने यहां पर लिया है द्वंदव समास तो बात करते हैं हम पहले द्वंदव समास की द्वंदव समास किसे कहते हैं तो द्वंदो समास तो जिस समास जिस समास में दोनों पद की प्रधानता होती है और विग्रख करने पर जिसमें और ग्या तथा अथवा आता है उस समास को द्वंदो समास करते हैं जिस समास में दोनों पदों की प्रधानता होती है और विग्रख करने पर जिसमें और या तथा अथवा आता है उस समास को द्वंदो समास कहते हैं जैसे माता पिता बढ़ा छोटा आओ जाओ उपर नीचे आदे अब हम इस समास को विग्रा करके देखते हैं कि कैसे इसमें द्वंदो समास है तो सबसे पहले हम उदारण लेते हैं माता पिता तो इसका विग्रा करते समय जैसा कि मैंने आपको बताए कि और या तथा अथवा आता है तो यहां हम लिखेंगे माता और पिता जैसे बढ़ा छोटा तो बढ़ा या छोटा फिर उपर नीचे तो उपर या नीचे तो इस तरह से विग्रा करने पर हम देख रहे हैं किसमे और या या आदी सब्द लगे हुए हैं इसलिए ऐसे समास को हम दौन्दव समास कहते हैं अब हम चलते हैं बहुब्रिही समास पर बहुब्रिही समास बहुब्रिही समास उस समास को कहते हैं जिस समास के दोनों पद प्रधान ना होकर किसी तीसरे पद की प्रधानता बताते हैं उस समास को हम बहुब्रिही समास कहते हैं जैसे दशानन पीतामबर चक्रपाड़ी तो यहां आप उदारण में देख रहे हैं दशानन, पीतामबर और चक्रपाड़ी तो जब हम इसका विग्रह करेंगे तो समास इस प्रकार हो जाएगा दश है आनन जिसके अर्थाद दशानन किसके हैं रावड के उसी तरह से पीतामबर पीला है अमबर जिसका तो किसका पीलामबर है अर्थाद विश्रू के उसी तरह से चक्रपाड़ी चक्र है हाथ में जिसके अर्थाद विश्रू तो इस तरह से हम बहुबरी समास को समझेंगे एक बात यहां मैं आपको और बता दूं कि बहुबरी ही समास और कर्मधारे समास और द्विकु समास के उदारण एक जैसे होते हैं तो यहां पर हम इसका विग्रह जिस तरह से करेंगे उसका नाम हम उसी तरह से लिखेंगे जैसे जिस समास में जिसका जिसकी जिसके आता है वह बहुबरी समास होता है जिस समास के विग्रह में है जो के समान के जैसा आता है वह कर्मधारे समास होता है और जिस समास में संख्या बताई जाती हो केवल संख्या का ही बोध होता है उस समास को हम द्विगु समास कहते हैं तो जैसे दस है आनन जिसके तो दस संख्या है और आनन जिसके हो गया रथात यहां तीसरे पत की प्रधानता को बताया जा रहा है इसलिए यहाँ पर बहुब्री समास हो गया और दस आनन बस दस आनन लिखेंगे दस सिर लिखेंगे तो यह हो जाएगा द्वीगू समास ठीक है? अगले वीडियो में मैं आपसको फिर कुछ नए ब्याकरण के सिर्षक बताऊंगी जैहिंद